जी नमस्कार। मैं आज प्रैक्टिकल आप लोगों को बताता हूँ। प्रैक्टिकल मैं आपको वन बाय वन दिखा रहा हूँ कि इंडोर से आउटडोर का वायरिंग कैसे होता है, यहाँ पे सप्लाई कैसे आता है, जो 220 का सप्लाई होता है। मैं टेम्प्रोरी यहाँ पे इंस्टॉल किया हूँ, तो बस आपको, आप लोगों को, आप लोगों के नॉलेज के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो मैं अब आप लोगों को वन बाय वन बताता हूँ कि मेन सप्लाई मैंने कहाँ से लिया है, उसके बाद से मेरा यहाँ पे सप्लाई किस जगह पे आ रहा है। मेन से 220 का जो सप्लाई है वहाँ मैं आपको लेके चलता हूँ। अब मैं यहाँ पे सॉकेट में ये सप्लाई दिया, यहाँ पे अभी मैं स्विच को ऑन कर दिया। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे 220 का सप्लाई आ चुका है। ये मेन केबल आ रहा है, हम वहाँ से ये केबल है, ये केबल के थ्रू 220 का सप्लाई आ गया यहाँ पे टर्मिनल में। ये लाइन है, ये न्यूट्रल है, ये अर्थ है। अब आपको आगे मैं ये बताना चाहूँगा कि ये फेस इनपुट हो गया, ये आउटपुट फेस कहाँ पे जाएगा आप देख सकते हैं, ये रिले है, ये रिले में जाएगा, रिले का एनओ पॉइंट में जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे एनओ जाएगा। ये रिले 12 वोल्टेज का है, 12 वोल्टेज जब इसको कॉइल का सप्लाई मिलेगा ना तो ये रिले होल्ड होगा। फिर ये रिले का आउटपुट फेस यहाँ पे आ रहा है, देख सकते हैं आप, कॉन्टेक्टर में आएगा। जब ये रिले होल्ड होगा, इसको और इस रिले को 12 वोल्ट कहाँ से मिलेगा, पीसीबी से मिलेगा। आप देख सकते हैं ये पीसीबी का टर्मिनल है, ये न्यूट्रल है, ये देखिए एक फेस है, एक न्यूट्रल है और एक कॉइल का है। एक कॉइल के लिए सप्लाई जा रहा है, आप देख सकते हैं ये यहाँ पे फेस आ रहा है। ये जो केबल जा रहा है ना यहाँ पे, मैंने यहाँ से कनेक्ट कर दिया है। ये केबल यहाँ से सीधा ऐसे जाके, ये केबल ऐसे जाके ऐसे ऐसे यहाँ पे आ रहा है। ये, ये केबल है, इसका फेस, ये फेस है, ये देखिए यहाँ पे अंदर जा रहा है, ये फेस, इसका ये न्यूट्रल, और यहाँ पे बारह वोल्ट की पीसीबी से आउटपुट जा रहा है रिले के लिए। यहाँ पे रिले है हमारा बार ट्वेल्व वोल्टेज रिले। ये इनपुट मैंने दिया, ये आउटपुट का सप्लाई कॉइल पे जाएगा। कॉन्टेक्टर का कॉन्टेक्टर का कॉइल है ना, कॉइल के लिए जा रहा है। देखिए ये आउटपुट है, ये आउटपुट हो गया, ये output A one A two. ये ट्वेल्व वोल्ट का न्यूट्रल है, ये फेस है। न्यूट्रल मैंने यहाँ से बाई लूप कर दिया है, आप देख सकते हैं ये मैंने यहाँ से लूप कर दिया है। ये फेस आ रहा है, ये कॉइल, ये कॉन्टेक्टर कॉइल 220 वोल्टेज का है, 220 वोल्टेज का है। ये फेस रिले से आया, ये न्यूट्रल मैंने सीधे यहाँ से लूप कर दिया, देख सकते हैं आपको मैं दिखाता हूँ। ये न्यूट्रल है, मैंने न्यूट्रल को यहाँ से लूप कर दिया है। यहाँ से देख सकते हैं यहाँ पे कॉइल का ए टू पे आया। ए वन देख सकते हैं, ये ए वन है कॉइल का। ए वन आपको रिले से, रिले का जो आउटपुट है ना, ये बारह वोल्ट रिले है, ये बारह वोल्ट का रिले है। ये आउटपुट है, ये इनपुट है। ये इनपुट 220 दिए, ये फेस आ रहा है एनओ पे, ये आउटपुट यहाँ से आएगा। आप देख सकते हैं इसको, ये ये देख सकते हैं बारह वोल्ट कॉइल कॉइल सप्लाई के लिए यहाँ हमें देना ज़रूरी है, क्योंकि जब तक ये बारह वोल्ट नहीं मिलेगा ये कॉइल हमारा होल्ड नहीं होगा। मैंने अभी आउटडोर का कंप्रेसर के लिए भी पॉइंट छोड़ के रखा है। ये देख सकते हैं हमारा ये जो है ये स्टार्टिंग है, ये कैपेसिटर में मैंने वायर कनेक्ट करके रखा है। ये स्टार्टिंग का केबल है, ये रनिंग है। ये देख सकते हैं न्यूट्रल यहाँ से मैंने लूप किया हुआ है इस टर्मिनल से, रनिंग यहाँ पे गया। ये ब्लू केबल है, ये ब्लैक केबल यहाँ पे मैंने लेके छोड़ दिया है। देख लीजिए प्रॉपरली मैंने टेप मारा हुआ है। ये स्टार्टिंग है, ये रनिंग है। अब हमको कंप्रेसर पे लगाने के लिए एक फेस का केबल निकाल निकालेंगे। वो हम कहाँ से निकालेंगे आप देख सकते हैं, यहाँ पे फेस फेस का केबल है। इनपुट इनपुट कहाँ से आ रहा है आप देख सकते हैं, ये इनपुट है, फेस आ रहा है यहाँ से रिले से। मैंने सीधा इसको कनेक्ट कर दिया है रिले के थ्रू। जो रिले का एनओ पॉइंट से है ना, मैंने दो केबल लूप करके यहाँ पे छोड़ दिया। अब आप देख सकते हैं मैंने एक फेस फेस सप्लाई यहाँ पे दी हुई है पहले से। आप चाहें तो यहाँ भी दे सकते हैं। ये थ्री थ्री पोल का थ्री पोल का कंडक्टर है, मैंने इसको सिंगल फेस के लिए यूज किया। अब अगर हमें कंप्रेसर कंप्रेसर का वायरिंग करना है तो एक केबल यहाँ से निकाल के ये कॉमन आ जाएगा, कॉमन, ये रनिंग, ये स्टार्टिंग। सेम मैंने फ़ैन मोटर के लिए ये जैक है, ये जैक का कनेक्शन करके छोड़ दिया है। ये देख लीजिए, आप देख सकते हैं ये वन टू थ्री फोर चार केबल है, आप देख सकते हैं। ये रनिंग है, ये रनिंग है, ये कॉमन है, ये स्टार्टिंग है। ये दो केबल, ये आप देख सकते हैं, ये देख दो केबल रनिंग स्टार्टिंग यहाँ पे जा रहा है। यहाँ पे ये हमारा कैपेसिटर है, फ़ैन कैपेसिटर। फ़ैन कैपेसिटर के लिए मैंने ये दो केबल दिया, ये रनिंग, ये स्टार्टिंग। ये रनिंग में यहाँ से मैंने न्यूट्रल लिया हुआ है, ये कॉमन फेस आ रहा है। अब हम इस जैक को लगाएंगे तो हमारा फ़ैन ऑन हो जाएगा। अब मैं इसको देखिए, यहाँ से मैं, अभी हमारे पास रिमोट नहीं है तो मैं इसको मैनुअली यहाँ पे दबाऊंगा। दे, आप देखिए, आप देखिए ये कॉन्टेक्टर भी होल्ड हो गया, ठीक है। अभी देख सकते हैं आप, यहाँ पे सप्लाई हमें मिल जाएगा, आउटपुट अभी फ़ैन के लिए मिल जाएगा, यहाँ पे भी सप्लाई हमें प्राप्त हो जाएगा, आप देख लीजिए। ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो हमारे HVAC फील्ड में नए टेक्नीशियन आते हैं, उनके लिए काफ़ी ये हेल्पफुल वीडियो है। अगर कुछ कमेंट है तो कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करें, आगे फिर मैं दूसरा वीडियो बना के अपलोड करूँगा।